Hello friends, this is Sumitra and welcome to TET Manthan. तो आज की वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही खास है। CTET का एग्ज़ाम आपका बहुत कम समय में अभी होने वाला है, आप सभी जानते हैं। और EVs की पेडागॉजी अपने आप में पंद्रह नंबर का वेटेज रखती है आपके CTET के एग्ज़ाम में। और आपके कई सारे कमेंट्स मैंने देखे जो EVs की पेडागॉजी की रिक्वेस्ट को लेकर के थे। तो आज हम इसको एक क्लास में फिनिश करेंगे। लास्ट आपने एक क्लास अगर English pedagogy की नहीं देखी है तो उसको ज़रूर चेकआउट कर लेना, वो भी आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्लास है। एक घंटे में मैंने सारी EVs की पेडागॉजी कुछ क्वेश्चंस के साथ में आप लोगों के साथ डिस्कस की है। सेम हम EVs की पेडागॉजी को इस एक मैराथन क्लास में डिस्कस करेंगे और काफ़ी सारे क्वेश्चंस भी साथ साथ में मैं लेकर के चलूँगी, ठीक है। तो ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, प्लीज़ इसको विदाउट स्किप किए देखें। मेरा कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा अगर आप स्किप करके भी देखोगे, बट आपको मतलब बहुत फ़र्क पड़ेगा, ठीक है। तो अपने सभी फ्रेंड्स के साथ में इसको ज़रूर शेयर करें और कंप्लीट वीडियो को आप देखें। अगर आपने Telegram Channel अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो आप उसको ज़रूर ज्वाइन कर लें। वहाँ पर क्या होगा, आपको नोटिफिकेशंस, वीडियो से रिलेटेड अपडेट जो है मैं पहले ही दे देती हूँ कि कल कौन सी इंपॉर्टेंट वीडियो आने वाली है, ठीक है। कई बार यूट्यूब नोटिफिकेशन नहीं भेजता है, कई बार टाइम से आपको नोटिफिकेशन नहीं मिलेगी, कोई इंपॉर्टेंट वीडियो आपके हाथ से निकल जाएगी, इसीलिए आप लोग टेलीग्राम ग्रुप को ज़रूर ज्वाइन कर लें। चलिए स्टार्ट कर लेते हैं वीडियो को। तो फर्स्ट ऑफ ऑल अगर हम समझें EVs के बारे में, तो EVs क्या है? EVs क्या है? सिर्फ हमारे एनवायरनमेंट्स के बारे में बात की गई है। EVs में एक थर्ड टू फिफ्थ क्लास का बच्चा जो है वो अलग अलग चीज़ों को नहीं समझ पाता है, क्या साइंस है, क्या सोशल साइंस है, क्या आपका हिस्ट्री है, क्या ज्योग्राफी है। तो EVs वहाँ पर एक इंट्रोड्यूस किया गया सब्जेक्ट जिसमें कि इन सारे सब्जेक्ट्स को एक इंटीग्रेट मैनर में बच्चे को सिखाया गया। उसी में साइंस के टॉपिक भी हैं, उसी में आपके हिस्ट्री के टॉपिक भी है, जैसे अलबरूनी भारत कब आया, ये हिस्ट्री के रिलेटेड टॉपिक हो गया। साइंस में आपका डाइजेस्टिंग हो गया और बाकी सारी चीज़ें जो है वो साइंस से रिलेटेड होगी, पौधों से रिलेटेड बातें हैं, ठीक है। तो ये सारे टॉपिक्स को समअप करके क्या किया गया, EVs बना दिया गया और वो भी बच्चे के सराउंडिंग से कनेक्ट करके बनाया गया ताकि बच्चा उसको बहुत ईजीली सीख सके, ठीक है। तो अगर हम बात करें the syllabus for EVS class third to fifth in the NCERT text book is woven around six common themes, ठीक है। देखो इसको मैंने हिंदी में ट्रांसलेट नहीं किया, वो बहुत मुश्किल हो जाता है मेरे लिए एक एक वर्ड करना और ये बहुत लंबा आपका मतलब वीडियो रहने वाला है, तो इसीलिए हिंदी में मैं समझा के चलूँगी। सिक्स कॉमन थीम्स में आपका जो EVs का सिलेबस है, एनसीईआरटी की बुक्स है वो उसके अराउंड घूमती है। कौन कौन सी वो थीम है? फैमिली एंड फ्रेंड्स, फूड है, शेल्टर है, वाटर है, travel and things we make and do. इसको मैं ट्रिक भी बताऊंगी याद करने की। तो ये सिक्स थीम्स है जिसमें आपकी EVs जो है वो बटी हुई है, ठीक है। अगर हम बात करें hence it is thematic in approach and not topic based. बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट लाइन आपकी ये है। क्या है EVs जो क्या है वो अप्रोच क्या है, थीमेटिक अप्रोच है, ना कि टॉपिक बेस्ड। EVs में क्या है, टॉपिक नहीं दिए गए हैं, थीम्स दी गई है, ठीक है। फैमिली और फ्रेंड से रिलेटेड थीम है, फिर इसके अंदर में सब थीम्स है, फूड से रिलेटेड थीम है, शेल्टर, वाटर, ये सारी क्या है, थीम थीम बेस्ड है आपकी जो EVS है, टॉपिक बेस्ड जो है वो नहीं है, ठीक है। Each theme Each theme begins by helping children explore their immediate self to include his or her family environment, neighbourhood, the locality and also the country. जो भी थीम्स आपकी दी गई हैं, जैसे फैमिली एंड फ्रेंड है, फूड है, शेल्टर है, वाटर है, वो सारी थीम्स जो है वो बच्चे को एक्सप्लोर करती है किस चीज़ के लिए, अपने इमीडिएट एनवायरनमेंट के लिए, जो उसके आसपास का एनवायरनमेंट है ना। ये नहीं है कि उसको एब्स्ट्रैक्ट चीज़ें बताई गई हैं, उसको वो सारी चीज़ें उन थीम के बेसिस पे बताई गई हैं जो उसको अपने डेली, जो डेली लाइफ है वहाँ पे देखने के लिए मिलती है, अपनी फैमिली में, अपने नेबरहुड में, अपनी लोकेलिटी में, अपनी कंट्री में देखने के लिए उसको मिलती है। वो सारी चीज़ें थीम के बेसिस पे बच्चे को EVS की बुक में बताई गई हैं ताकि बच्चा रिलेट कर सके उनसे कि अच्छा ये चीज़ें तो मैं अपने पड़ोस में देखता हूँ, ये चीज़ें तो मैं अपनी फैमिली में देखता हूँ। ठीक है, तो ये आपकी रही थीम्स। अगर हम बात करें तो छः आपकी थीम है और एक क्वेश्चन आपका यहीं से फिक्स बन जाता है थीम से कि कौन सी आपकी थीम में आती है, कौन सी आपकी सब थीम में आती है। तो आपको याद कैसे करना है, देखो सबसे पहले आपको याद करना है कि हम सारी चीज़ें किसके साथ करते हैं, अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ मिल करके करते हैं। ठीक है, हम अपनी फैमिली के साथ बैठ करके खाना खाते हैं, हम अपनी फैमिली के साथ बैठ करके पानी पीते हैं, हम अपनी फैमिली के साथ एक शेल्टर में रहते हैं, एक घर में रहते हैं, एक खुशहाल फैमिली के साथ में, उसी के साथ हम ट्रैवल करते हैं। And things we make and do, हम उन्हीं के साथ में क्या करते हैं, जो भी चीज़ें बनाते हैं, जो भी काम करते हैं, हम सारा कुछ अपनी फैमिली के साथ करते हैं। इस तरीके से आपको याद रखना है, हम अपनी फैमिली के साथ क्या करते हैं, खाना खाते हैं, पानी पीते हैं, एक घर में रहते हैं, ट्रैवल करते हैं, कहीं घूमने जाते हैं अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ में, और things we make and do. तो ये क्या हो गई आपकी, ये सिक्स ब्रॉड थीम है आपकी। फैमिली एंड फ्रेंड्स हो गया, फूड हो गया, वाटर हो गया, शेल्टर हो गया, ट्रैवलर हो गया और things we make and do हो गया। ठीक है, ये याद करने का तरीका है। फैमिली एंड फ्रेंड्स में कुछ और सब थीम्स आती है, जैसे रिलेशनशिप हो गया, वर्क एंड प्ले हो गया, एनिमल्स हो गया और प्लांट्स हो गया। ठीक है, तो ये क्या है, ये आपको याद करने की भी ज़रूरत नहीं है, ये पूछा जाता है ऑप्शन में। अगर आपको ये छः याद है ना तो इनमें से कोई और एक्स्ट्रा होगी तो आप समझ जाओगे कि इन सिक्स के अलावा जो भी एक्स्ट्रा होगी वो क्या होगी, सब थीम होगी आपकी। ये क्या है, छः जो है आपकी, सिक्स जो है आपकी, वो क्या है, ब्रॉड थीम है। ठीक है, इसके अलावा ये जो दी हुई है आपकी, जो रिलेशनशिप है, work and play, animal, plant है, ये क्या है, सब थीम्स है आपकी। तो ये सिक्स आपको अच्छे से याद होनी चाहिए, सब थीम्स आपको आराम से ढूंढ लेंगे पेपर में। ठीक है, चलिए, which one of the following is not one of the six broad theme of EVS in the present syllabus. अभी अभी हमने डिस्कस किया, इसमें पूछा गया कौन सी ब्रॉड थीम नहीं है। देखो, हम अपनी फैमिली के साथ में खाना खाते हैं, एक शेल्टर में रहते हैं और उनके साथ में ही हम things we make and do करते हैं, मतलब उनके साथ में हम सारा काम हम करते हैं। लेकिन ये तीनों थीम आपकी क्या है, बिल्कुल ठीक है, ब्रॉड थीम है, लेकिन इसमें ब्रॉड थीम क्या नहीं है, वर्क एंड प्ले जो है वो ब्रॉड थीम नहीं है, क्योंकि ये फैमिली एंड फ्रेंड्स के अंदर आती है आपकी। ठीक है, समझ में आ गया। चलिए, the abbreviation of EVS stands for. देखो ये क्वेश्चन भी आपसे पूछ लिया जाता है और हम वहाँ पे यहाँ इसको लेकर भी कई बार पेपर में कंफ्यूज हो जाते हैं कि ENVIRONMENTAL STUDIES EVS का जो है वो एब्रीविएशन क्या है आपका। ठीक है, मतलब EVS की फुल फॉर्म क्या है ये पूछा गया है।
एनवायरमेंटल स्किल है, एनवायरमेंटल साइंस है, एनवायरमेंटल सोर्सेज है या ENVIRONMENTAL STUDIES है। तो आपको याद रखना है, कंफ्यूज नहीं होना, ENVIRONMENTAL STUDIES है आपका EVS का जो फुल फॉर्म है, ठीक है। चलिए, EVS is the elementary education is visualized as an integrated subject area which draws upon insight from science, ठीक है, जिसमें कि फिजिकल, केमिकल और बायोलॉजिकल चीज़ें आती है, सोशल साइंस जिसमें हिस्ट्री, ज्योग्राफी, सिविक्स आ जाती है, एंड एनवायरमेंटल एजुकेशन जिसके अंदर की प्रोटेक्शन और कंजर्वेशन आ जाता है, ठीक है। तो आपको याद क्या रखना है यहाँ पे, EVS जो है, जो एलिमेंट्री एजुकेशन है, EVS जो है प्राइमरी लेवल पर उसको विजुअलाइज किया जाता है, देखा जाता है, एक इंटीग्रेटेड सब्जेक्ट के रूप में देखा जाता है। आपको इस वर्ड को बहुत ही अच्छे से अपने दिमाग में बैठा लेना है। EVS की जो थीम है वो क्या है, अप्रोच क्या है, इंटीग्रेटेड है, ठीक है। यानी कि उसके थ्रू इंटीग्रेटेड कैसे है, क्योंकि EVS के अंदर साइंस, सोशल साइंस और एनवायरमेंटल स्टडी, इन तीनों सब्जेक्ट्स को आपस में इंटर रिलेट करके समझाया जाता है। क्यों समझाया जाता है? क्योंकि बच्चा जो है अपने आसपास की चीज़ों को हमेशा क्या करता है, एक होलिस्टिक मैनर में देखता है, उनको सब एक जैसा देखता है। वो उसके आसपास में जो पेड़ है, जो पार्क है आसपास में, उनको वो ये नहीं कहेगा कि ये ज्योग्राफी का पार्ट है, ठीक है, वो ये कहेगा ये तो पेड़ है भाई, ठीक है। तो इसीलिए आपको क्या करना है, उसको होलिस्टिक मैनर में सिखाना है। तो इंटीग्रेटेड अप्रोच जो है वो EVS में यूज़ की जाती है, ठीक है। नेक्स्ट करते हैं the approach in which EVS, The approach in EVS goes beyond single subject approach and helps children to use the contents and method of science and social science and environment to solve environmental problems and issues in future. सीधी सीधी सी बात है, क्या है, एक सिंगल सब्जेक्ट अप्रोच है आपकी, इन सारे सब्जेक्ट्स को एक ही में समाहित करके बच्चे को EVS के थ्रू सिखाया जाता है। क्योंकि बच्चा उस टाइम पे वो कॉग्निटिवली इतना डेवलप नहीं होता है, जो थर्ड टू फिफ्थ क्लास तक का बच्चा होता है, कि वो सब चीज़ों को अलग-अलग समझ सके, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, सिविक्स, इन सबको वो अलग से नहीं समझ सकता। तो उसके सराउंडिंग के आसपास की चीज़ों को सबको इकट्ठा करके EVS में डाल दिया गया है। One of the main focus of EVS is to expose children to the actual world they live in. बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइन है। मेन फोकस क्या होता है कि बच्चा जो है वो एक्सपोज कर सके अपने एक्चुअल वर्ल्ड में। किताबों में हम क्या देखते हैं, बच्चे क्या है किताबी कीड़े बनते जा रहे हैं, उनको किताबों की तो पूरी नॉलेज है लेकिन अपने आसपास की दुनिया की कोई खोज खबर नहीं होती है। लेकिन EVS में क्या है, EVS का मेन फोकस ही ये है कि बच्चा क्या है अपने एक्चुअल वर्ल्ड जो उसके आसपास का एनवायरनमेंट है उससे जुड़ सके। इसीलिए इसके बारे, फूड के बारे में, फूड के प्रिजर्वेशन के बारे में, कुकिंग के बारे में, ट्रैवलिंग के बारे में, इन सब चीज़ों के बारे में बात की गई, क्योंकि इन सब चीज़ों को बच्चा अपने आसपास में कॉन्क्रीट रूप से देखता है, ठीक है। The learning situation experiences of EVS help children to explore and connect with their natural and human made surrounding. ठीक है, जो EVS में जो यहाँ पे लर्निंग सिचुएशंस है वो बच-, EVS में वो बच्चे की हेल्प करती है एक्सप्लोर करने में और क्या करने में, कनेक्ट करने में, जुड़ने में। उसका जो नेचुरल एनवायरनमेंट है उसके आसपास का और जो ह्यूमन मेड सराउंडिंग है उससे जुड़ने में बच्चे की क्या करती है, मदद करती है। इसलिए EVS की थीम जो है वो इस तरीके की रखी गई है। इट इज़ चाइल्ड सेंटर्ड। जो EVS की थीम है वो क्या है, चाइल्ड सेंटर्ड है, टीचर सेंटर्ड बिल्कुल नहीं है। इसीलिए यहाँ पर डेफिनेशंस नहीं रटवाई जाती हैं।
यहाँ पे एक्सपेरिमेंट पे जोर दिया जाता है, ना कि टीचिंग पे जोर दिया जाता है। एक्सपीरियंसेस को यहाँ पे क्या किया जाता है, प्रायोरिटी पे रखा जाता है कि बच्चा चीज़ों को एक्सपीरियंस करे, ठीक है, ना कि टीचिंग करवा दी जाए उसको किसी भी चीज़ को लेकर के। तो यहाँ पे क्या करना है आपको, ये चीज़ को बहुत ध्यान से, ये दो इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आपको बहुत अच्छे से याद रखने हैं। In EVS concepts and issues have not been compartmentalised, ठीक है, into science and social science. यहाँ पे क्या है, एक अलग अलग कंपार्टमेंट नहीं बनाया गया है साइंस का और सोशल साइंस का, because the child look at और एट हर एनवायरनमेंट और his environment in holistic manner. क्यों कंपार्टमेंटलाइज नहीं किया गया है, क्यों साइंस सोशल साइंस की अलग बुक नहीं बनाई गई है, क्यों, ये आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि क्यों इसको एक ही सिलेबस के रूप में दे दिया गया है। तो आपको बोलना है कि बच्चा जो है अपने आसपास के एनवायरनमेंट को एक होलिस्टिक मैनर में देखता है, उसको नहीं मालूम है कि ये ज्योग्राफी का पार्ट है, ये हिस्ट्री का पार्ट है, ये आपका सिविक्स का पार्ट है। वो क्या करता है, अपने आसपास के सराउंडिंग को एक होलिस्टिक मैनर में देखता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, होलिस्टिक थिंकिंग और integrated perspective is the heart of environmental education, ठीक है। होलिस्टिक थिंकिंग और इंटीग्रेटेड पर्सपेक्टिव, ये दो चीज़ें आपको बहुत अच्छे से याद रखनी, पेपर में ये दोनों वर्ड आपको आपके आंसर तक पहुंचाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं, चलिए क्वेश्चन देखते हैं फटाफट से। In EVS concept and issues have not been compartmentalised into science and social science. ये जो पेडागॉजी है ना आपकी, वर्ड टू वर्ड उठ के आती है पेपर में, ठीक है। वाई, क्यों कंपार्टमेंटलाइज नहीं किया गया, ये पूछा गया है आपसे। तो देखिए, it is, it is for decreasing the syllabus load, जो सिलेबस लोड है उसको कम करना है। जी नहीं, सिलेबस लोड को कम करने के लिए ऐसा नहीं किया गया। Syllabus of EVS has been prescribed as such by CBSE, ये तो हम सबको ही पता है, बताने की क्या जरूरत है। The child look at his environment in holistic manner, बिल्कुल ठीक बात है, बच्चा जो है वो अपने आसपास के एनवायरनमेंट को एक होलिस्टिक मैनर में देखता है, इसीलिए हमने कंपार्टमेंटलाइज्ड नहीं किया है इस सिलेबस को, ठीक है। चलिए fourth option, it is a good teaching learning strategy. ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि ऐसा करने से ही गुड टीचिंग लर्निंग होगी। EVS is not, EVS is not, sorry यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक है, ये मेरा टाइपिंग मिस्टेक है। EVS is not in class first and second, but the issues and concept related to it are meant to be a part of language and mathematics. ये चीज़ आपको याद रखनी है। क्या है, EVS की बुक है आपकी, वो थर्ड टू फिफ्थ क्लास दी गई है। अब आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि EVS जो है वो फर्स्ट और सेकंड क्लास में नहीं दिया गया है, क्यों नहीं दिया गया है? क्योंकि इसके जो इश्यूज हैं, जो कॉन्सेप्ट हैं, वो कॉन्टेक्स्ट में पढ़ाए जाते हैं। किसके कॉन्टेक्स्ट में? लैंग्वेज और मैथमेटिक्स के कॉन्टेक्स्ट में। EVS के जो चैप्टर्स हैं, EVS के जो इश्यूज हैं, जो कॉन्सेप्ट्स हैं, उनको लैंग्वेज और मैथमेटिक्स के थ्रू पढ़ाया जाता है। आपने देखा होगा लैंग्वेज की बुक है, मैथ्स की बुक है, उसके अंदर भी आपके अंदर जो एग्जाम्पल्स लिए गए हैं वो आपके सराउंडिंग से लिए गए हैं, ठीक है। वहाँ पे जितने भी एग्जाम्पल्स हैं वो आपके आसपास की चीज़ों से लिए गए हैं। तो EVS जो फर्स्ट क्लास और सेकंड क्लास का बच्चा है वो EVS को भी अलग से नहीं समझ सकता, इसलिए उसको क्या है, कॉन्टेक्स्ट में पढ़ाया जाएगा, लैंग्वेज और मैथ्स के कॉन्टेक्स्ट में पढ़ाया जाएगा, ठीक है। इसलिए फर्स्ट और सेकंड में क्या है, EVS की बुक को नहीं दिया गया है, ठीक है जी। चलिए इसका क्वेश्चन देखते हैं फटाफट से।
Which of the following is true with respect to EVS subject for classes first and second? ठीक है, कौन सी बात ट्रू है फर्स्ट और सेकंड के मामले में ये पूछा गया। EVS as subject is not easy to understand at class first and second. EVS जो है वो अंडरस्टैंड नहीं है ईजी करना क्लास फर्स्ट और सेकंड के बच्चों के लिए। देखो ऐसी बातें हम नहीं करते कि बच्चे के लिए कुछ मुमकिन नहीं है इसलिए हमने हटा दिया वहाँ पे। Issues and concern related to EVS are transacted through language, ठीक है, issues and construct, uh, concerns related to EVS are transacted through language and mathematics, not only language. EVS is a new subject introduced at the class, uh, classes first to second. New तो हर उसमें होगा, थर्ड में करोगे तब भी तो एक बार के लिए न्यू होगा बच्चे के लिए, तो ऐसा नहीं है। आंसर आपका क्या रहेगा, issues and concerns related to EVS are transacted through language and mathematics. क्या होता है फर्स्ट और सेकंड में जो भी कॉन्सेप्ट होते हैं EVS से रिलेटेड वो मैथ्स और लैंग्वेज के थ्रू बच्चे को सिखाए जाते हैं, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखते हैं। In EVS themes have been proposed instead of topics in the syllabus. यहाँ पे क्या है, EVS में जो है ना वो थीम्स को इंट्रोड्यूस किया गया है, प्रपोज किया गया है टॉपिक की बजाय। ऐसा क्यों किया गया है ये पूछा गया है। Theme based EVS transaction is easy as compare to the topic. क्या ऐसा हो सकता है कि टॉपिक के रूप में दे दो और थीम के रूप में दे दो, उसमें ईजीनेस में कुछ फर्क पड़ जाएगा? जी नहीं, ठीक है। For reducing chapter in EVS, जी नहीं, चैप्टर्स को रिड्यूस करना भी कोई हमारा हल नहीं होता। To enhance the environmental comprehension of the learner, ये बात कहीं हद तक ठीक है कि जो एनवायरमेंटल कॉम्प्रिहेंशन है बच्चे की वो इन्हेंस करने के लिए होती है, लेकिन क्या इससे अच्छा ऑप्शन है हमारे पास में for developing connected and inter related understanding of issue of the learner local environment. बिल्कुल ठीक बात है, इसलिए ऐसा किया गया है, ऐसे थीम इसलिए बनाई गई है ताकि बच्चा जो है वो कनेक्ट कर पाए, इंटर रिलेट करके अंडरस्टैंड कर पाए बच्चे का जो लोकल एनवायरनमेंट है, आसपास का एनवायरनमेंट है उसके साथ में, ठीक है। इसलिए थीम को प्रपोज किया गया है। फूड हो गया, शेल्टर हो गया, वाटर हो गया, ये सारी चीज़ें कॉन्क्रीट रूप में बच्चा अपने एनवायरनमेंट में देखता है, ठीक है। Which one of the following is not true with respect to EVS? क्या ट्रू नहीं है? EVS emphasis descriptions and definitions. EVS जो है डिस्क्रिप्शंस और डेफिनेशंस की बात करता है। Nature of EVS is integrated, बिल्कुल ठीक बात है। अगर आपको तीन चीज़ें सही भी पता है तो आप गलत वाला आराम से निकाल लोगे। इंटीग्रेटेड है, बिल्कुल बात है। EVS is based on child centre, अभी भी मैंने बताया चाइल्ड सेंटर्ड है, बच्चे पे ध्यान देंगे आप, टीचर सेंटर्ड ये नहीं है। EVS provides opportunity to the learner to explore the environment, ठीक है, एनवायरनमेंट के प्रति एक्सप्लोर होने के लिए बच्चे को मौका देगा, तो बिल्कुल ठीक बात है, सारी चीज़ें ठीक है, लेकिन डिस्क्रिप्शंस और डेफिनेशंस के लिए EVS में कोई जगह नहीं है। इतने छोटे बच्चे को हम डिस्क्रिप्शंस और आपके डेफिनेशंस को नहीं रटवाते हैं, इसीलिए तो EVS को रियल लाइफ से कनेक्ट किया गया ताकि बच्चे का पीछा छूटे इन डेफिनेशन से, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है आपका interdisciplinary nature of EVS addresses environmental issues by using the content and methods of, ठीक है, इंटरडिसिप्लिनरी नेचर जो है EVS का, ठीक है, एड्रेस करता है environmental issues by using the content and method of, किस कौन से उसको यूज करता है, साइंस एंड सोशल साइंस को, social science and environmental science education को, साइंस को, या फिर science, social science and environmental education. तो बिल्कुल ठीक बात है, मैंने अभी भी आपको बताया इन तीनों सब्जेक्ट को अपने अंदर कहीं ना कहीं समाहित करता है EVS जो है, ठीक है। चलिए फटाफट से बढ़ जाते हैं, एनसीएफ 2005 क्या कहता है EVS के बारे में, वो देख लेते हैं। The NCF 2005 indicates the following as some of the objective of teaching EVS. To train children to locate and comprehend relationship between the natural, social and cultural environment. ठीक है, सबसे पहली तीन चीज़ें आप याद रखना। क्या कहता है एनसीएफ? ये कहता है बच्चे का जो है किताबों के बर्डन को कम करना चाहिए, उसका जो ज्ञान है वो रियल लाइफ से, जो उसका रियल एनवायरनमेंट है, रियल वर्ल्ड है, उससे जोड़ना चाहिए। बुक्स जो है उसको सिर्फ और सिर्फ रिसोर्स के रूप में इस्तेमाल करना चाहिए, उसको सब कुछ नहीं मानना है कि किताबों को बिल्कुल चाट जाओ रट लो, ऐसा एनसीएफ नहीं कहता है। तो इन चीज़ों को तो आप हर सब्जेक्ट के लिए ध्यान रखेंगे। पर्टिकुलर EVS के बारे में कुछ और चीज़ें हैं। To train children to locate and comprehend relationship between the natural, social and cultural environment. बच्चे को कहीं ना कहीं ये समझाना है हमें आपके आसपास का नेचुरल, सोशल और कल्चरल एनवायरनमेंट जो है उसमें क्या संबंध है आपस में, किस तरीके से वो आपस में इंटर रिलेटेड है, ठीक है। To develop an understanding based on observation and illustration draw drawn from live experiences and physical, biological, social and cultural aspects of life rather than as abstractions. देखो एब्स्ट्रैक्ट जो एब्स्ट्रैक्ट कॉन्सेप्ट होते हैं ना, उसको बच्चे को हमें नहीं सिखाना है शुरू में। हमें क्या करना है, उसको उसकी जो अंडरस्टैंडिंग होती है ना बच्चे की, वो ऑब्जर्वेशन और इलस्ट्रेशन बेस्ड होनी चाहिए। ऑब्जर्वेशन मतलब आप बच्चे को बाहर लेकर गए हो एक प्रोजेक्ट के लिए, उसको आप वहाँ पर एनवायरनमेंट में दिखा रहे हो चीज़ों को, लाइव वो चीज़ों को देख रहा है, ना कि आप उसको क्या बोल रहे हो किताबों में पढ़ा रहे हो और बोलते हो ऐसे ऐसे फलानी जगह में ये चीज़ें होती है, ढिंगानी जगह में ये चीज़ें होती है। नहीं, आपको ऐसा नहीं करना है। कैसे उसको लाइव एक्सपीरियंस देने हैं, physically, biologically, social, cultural aspect जो है उसके, उसको लाइव एग्जाम्पल्स के थ्रू सिखाना है बच्चे को, ना कि एब्स्ट्रैक्ट एग्जाम्पल्स के थ्रू, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है आपका to create cognitive capacity and resourcefulness to make the child curious about social phenomena starting with the family and moving on the wider spaces. क्या करना है, to create cognitive capacity and resourcefulness. आपको क्या करना है कि बच्चे के लिए रिसोर्सफुलनेस रखना है, बहुत सारे उसको रिसोर्सेज प्रोवाइड करने हैं, नेचर को उसको देना है बच्चे को। ये नहीं कि क्लासरूम में बैठे बैठे किताबें रटवा रहे हैं आप उसको, आप उसको बाहर नेचर के थ्रू पढ़ाएंगे, जिससे कि बच्चे की जो है अंडरस्टैंडिंग बनेगी। और स्टार्ट कहाँ करना है, उसकी फैमिली से स्टार्ट करना है। अच्छा, आपकी मम्मी खाना ऐसे बनाती हैं, ये कुकिंग का तरीका है। फिर उसके बाद में आप उसको लेकर जाते हैं, अच्छा ये जो चीज़ है ना, ये जो जिस खाने को आप बात करते हैं, प्याज की बात करते हैं, प्याज की फसल जो है वो ऐसे उगाई जाती है, इसमें इतना टाइम लगता है, इतना पानी लगता है, ये सब चीज़ें होती है। फिर उसके बाद में आप उसको लेकर के जूम फार्मिंग की तरफ चले गए, अच्छा ऐसी भी एक फसल होती है जहाँ पे इस तरीके से ज़मीन को खाली छोड़ा जाता है, ये फलानी जगह पर होती है। फिर आप फैमिली से उसको कहाँ ले गए, आउटर वाइडर प्लेस में ले गए, दूसरी जगहों पर लेकर के चले गए, यानी कि कॉन्क्रीट चीज़ों से एब्स्ट्रैक्ट की तरफ आप उसको लेकर के जाएंगे, नोन टू अननोन लेकर जाएंगे बच्चे को। To nurture the curiosity and creativity of the child particularly in relation to the natural environment, ठीक है। तो आपको क्या करना है, बच्चे की नर्चर करना है, जो उसकी क्यूरियोसिटी है। बच्चा बहुत क्यूरियस होता है, उसको हर चीज़ के बारे में जानना होता है, ये क्या है, कैसे है, क्यों है, ये पेड़ है हिल रहा है तो क्यों हिल रहा है, इसके पत्ते कैसे हैं, कहाँ चले गए, अगर झड़ गए हैं तो क्यों झड़ गए, वापस कब आएंगे। बहुत सारी क्यूरियोसिटी होती है, आपको उसकी क्यूरियोसिटी को नर्चर करना है, उसकी क्रिएटिविटी को नर्चर करना है नेचुरल एनवायरनमेंट में, ठीक है। ये सारी चीज़ें बहुत ध्यान से देख लीजिए, यहाँ से एक एक क्वेश्चन बनता है EVS की पेडागॉजी का, ठीक है। एनसीएफ से बाहर आपका पेडागॉजी कहीं नहीं जाती है किसी भी सब्जेक्ट की, ठीक है। To develop an awareness about environmental issues, आपको उसको अवेयरनेस उसके डेवलप करनी है ENVIRONMENTAL इश्यूज़ के बारे में कि भाई वाटर स्केरिसिटी क्यों होती है, आज के ज़माने में हम लोग पानी की कमी क्यों आती जा रही है, क्योंकि हमने कुओं तालाबों इनमें पानी इकट्ठा करना ही बंद कर दिया है, इनको इंपॉर्टेंस देना बंद कर दिया कहीं ना कहीं, ठीक है। पानी को जो हम पहले एक सेव किए करके रखा करते थे वो हमने बंद कर दिया है। तो अवेयरनेस बढ़ानी है बच्चे की, उसको सोचने पे कहीं ना कहीं हम धीरे धीरे करके मजबूर करते हैं कि देखो हमारे रिसोर्सेज जो है उनको हमें किस तरीके से यूज़ करना है। To engage the child in exploratory and hands on activity, बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइन है हैंड्स ऑन एक्टिविटी और एक्सप्लोरेशन, ठीक है। बच्चे को एक्सप्लोर करने देना है, हैंड्स ऑन एक्टिविटी के थ्रू सिखाना है। To acquire basic cognitive and psychomotor skills through observation, classification and inference, ठीक है। किसके थ्रू सिखाना है बच्चे को? ऑब्जर्वेशन के थ्रू, क्लासिफिकेशन, इन्फरेंस, इन सब चीज़ों से बच्चे की साइकोमोटर एक्टिविटी जो है वो इंक्लूड हो सके। हैंड्स ऑन एक्टिविटी को आपको क्या करना है, प्रमोट करना है, ठीक है। चलिए, to emphasize design and fabrication, estimation and measurement as prelude to be development of technology and quantitative skill at at later stage. ये सारी चीज़ें कब आएंगी? एस्टिमेशन, मेजरमेंट हो गया आपका, लॉजिकल चीज़ें, क्वांटिटेटिव स्किल ये आपकी लेटर स्टेज पे आएंगी। फिलहाल हम बच्चे को ये सब चीज़ें नहीं देंगे। To be able to critically address gender concern and issue of marginalization and op-, uh, operation with values of equality and justice and respect for human dignity and rights. देखो यहाँ पे आपको बच्चे को बहुत सारी चीज़ों को बहुत ही अच्छे तरीके से, एक सेंसिटिव तरीके से आपको सिखाना है, जेंडर इक्वलिटी क्या है और किस तरीके से आपको क्या है जेंडर के प्रति कंसर्न रहना चाहिए, ठीक है। जैसे EVS में आपने देखा होगा कि जो जेंडर बायसनेस है, जेंडर स्टीरियोटाइपिंग है, उसको तोड़ने की कहीं ना कहीं बुक में आजकल कोशिश की जा रही है कि मदर जो है वो बाहर का काम कर रही है, फादर जो है वो मदर के साथ में किचन में हेल्प कर रहा है। तो ये सब चीज़ों को लेकर के धीरे धीरे बच्चे की जो एक जो माइंडसेट जो बनाया हुआ है ना, बहुत ज़्यादा स्टीरियोटाइपिंग, जेंडर स्टीरियोटाइपिंग, उसको आपको स्टार्टिंग से ही क्या करना है, ब्रेक करके चलना है अपने एनवायरनमेंट स्टडी के through.
अब देख लेते हैं question. NCF 2005 has not recommended any prescribed curriculum and text book for EVS for class first and second, the most appropriate reason for this. देखो एनसीएफ ने फर्स्ट और सेकंड के लिए कोई EVS की बुक को प्रिस्क्राइब नहीं किया, इसका मोस्ट अप्रोप्रिएट रीजन आपको क्या लगता है? ठीक है, अब देखो हमने वहाँ क्या पढ़ा था कि लैंग्वेज के थ्रू हम पढ़ लेते हैं, लेकिन यहाँ पे वो ऑप्शन ही नहीं है। अब आप क्या करोगे, to reduce the load of curriculum, curriculum के लोड को रिड्यूस करने के लिए। तो ऐसा नहीं होता है EVS को हटा दें इसके लिए। EVS is only for class third onward, ऐसा कहीं लिखा थोड़ी, कोई ग्रंथों में थोड़ी लिखा है कि तीसरी के बाद ही पढ़ाना है उसको। Learner in class one and second can not read and write, ऐसा भी कहीं नहीं होता है कि बच्चा फर्स्ट और सेकंड क्लास में जाते जाते पढ़ ही ना सके और लिख ही ना सके, नहीं, बिल्कुल नहीं होता ऐसा, बच्चा पढ़ भी जाता है, लिखा भी जाता है उससे। To provide contextual learning environment, देखो यहाँ पे आता है जैसे कि मैंने आपको समझाया भी था चिल्ला चिल्ला के कि कॉन्टेक्स्ट में समझाया जाता है बच्चे को। फर्स्ट और सेकंड क्लास में EVS को बच्चे को लैंग्वेज और मैथमेटिक्स के कॉन्टेक्स्ट में समझाया जाता है। वहाँ पर भी जो एग्जाम्पल्स लिए जाते हैं वो उसकी सराउंडिंग से लिए जाते हैं। तो EVS को क्या किया जाता है, कॉन्टेक्चुअल एनवायरनमेंट में पढ़ाया जाता है। ठीक है, इसीलिए फर्स्ट और सेकंड में EVS को नहीं दिया गया है। Which one of the following the national curriculum framework NCF 2005 does not propose in the context of EVS teaching. अब क्या मतलब है इसका, यहाँ क्या बोला गया है कि which one of the following the national curriculum framework NCF 2005 does not propose in the context of EVS teaching. ठीक है, क्या चीज़ को वो है यहाँ पे प्रमोट नहीं करता है EVS टीचिंग के मामले में, तो क्या है, linkage with children's experience and context. ये तो बिल्कुल ठीक बात है कि हम उसको लिंक करते हैं बच्चे के एक्सपीरियंस के साथ में और कॉन्टेक्स्ट के साथ में। हैंड्स ऑन एक्टिविटी की बात करते हैं, अभी अभी हमने एनसीएफ में पढ़ा कि वो क्या करता है, हैंड्स ऑन एक्टिविटी की बात करता है। फैमिलियरिटीज विद टेक्निकल टर्म्स, अच्छा जी, और थीमेटिक अप्रोच, तो थीमेटिक अप्रोच तो हमें पता ही है कि थीम्स पे बेस्ड है हमारी सारी जो EVS है, तो EVS की जो अप्रोच है क्या है, थीमेटिक अप्रोच है। लेकिन यहाँ पे उसने अभी अभी हमें बोला, हमने अभी भी पढ़ा था EVS में कि जो भी टेक्निकल टर्म्स है, जो भी टेक्निकलिटी है, एनालाइजिंग है, मेजरमेंट है, एब्स्ट्रैक्शन है, उनको हम लेटर स्टेज के लिए रखते हैं, ठीक है, ना कि थर्ड टू फिफ्थ क्लास के बच्चे के लिए हम उसको लेकर के आ जाएंगे। तो यहाँ पे क्या होगा, not proposed बोला है, तो familiarity with technical terms, technical terms को अभी हम नहीं सिखाते हैं बच्चे को। अब EVS की टेक्स्ट बुक कैसी होती है और कैसी होनी चाहिए उसके बारे में बात करेंगे। The EVS text book are child centred, wherein there is a lot of space for children to explore and learn. There is no place for definitions and mere information in this book. अब आपको याद क्या रखना है, देखो EVS की जो बुक कैसी होती है, चाइल्ड सेंटर्ड होती है, लॉट ऑफ स्पेस होता है बच्चे के एक्सप्लोर करने के लिए और लर्न करने के लिए। किस चीज़ के लिए जगह नहीं है उसके अंदर, डेफिनेशन के लिए और इंफॉर्मेशन के लिए, ठीक है। EVS की टेक्स्ट बुक में कोई जगह नहीं है डेफिनेशंस के लिए और इंफॉर्मेशन के लिए। आप लोग खुद उठा करके देखते हैं थर्ड क्लास से फिफ्थ क्लास की बुक, कोई डेफिनेशन कोई इंफॉर्मेशन के तौर पे वहाँ पे भर नहीं रखा है।
कि भाई इंफॉर्मेशन दे दी और आपने उसको पढ़ लिया और रट लिया। जी नहीं, रियल लाइफ सिचुएशंस दे रखी है। सुनीता विलियम्स स्पेस में कैसे गई, वहीदा प्रिज्म क्या थी, ठीक है, अल बरूनी भारत कब आया, टेस्टिंग, फूड से रिलेटेड, कुकिंग से रिलेटेड सारी चीज़ें क्या है आपकी रियल लाइफ से कनेक्टेड है। कोई भी डेफिनेशन आपको वहाँ पे नहीं रटनी है। तो डेफिनेशन, इंफॉर्मेशन, टेक्निकल टर्म्स, ये सारे आपके क्या है EVs से रिलेटेड, मतलब थर्ड से फिफ्थ क्लास के बच्चे को आपको नहीं सिखाना है, ये आपके नेगेटिव आंसर्स हैं। The real challenge is to provide children with opportunities to express learning by doing, ask questions and experiments. ठीक है, क्या करना है आपको, बच्चे को अपॉर्चुनिटी देनी है एक्सप्रेस करने की, लर्निंग बाय डूइंग करने देना है, क्वेश्चंस पूछने देना है, एक्सपेरिमेंट्स करने देना है। ठीक है, ये आपकी EVs की बुक में भी गिवन है, बहुत सारी चीज़ें आपकी EVs की बुक में दे रखी है। The language used in the book is not formal but had has spoken by children. Children see a page of a book as holistic visual text and not separately as word or illustration. देखो बच्चा क्या है, बुक को एक होलिस्टिक तरीके से देखता है, जैसी जैसी चीज़ें उसके अंदर लिखी, उसके अंदर क्या लिखा हुआ है, भाई एक बच्चा है वो आज खेलने गया, वो आज स्कूल नहीं जा पा रहा है, उसके दोस्तों ने जाके उससे पूछा क्या हुआ, तो वो बोलता है कि भाई मुझे तो बहुत ज़्यादा ठंड लग रही है, कंपकपी होके मुझे बुखार हुआ है, तो कहता है कि ऐसा होने से क्या हुआ है, मलेरिया हुआ है, डॉक्टर को चेक करवाया तो उसको मलेरिया बताया। तो यहाँ क्या है, एक बातों बातों में मलेरिया का कॉन्सेप्ट जो है वो समझाया गया है, ना कि वहाँ पे सारा कुछ ये बता दिया कि हाय रे मलेरिया तो इस तरीके की बीमारी है, फलाने उसने ये किया वो किया। नहीं जी, यहाँ पे क्या करना है आपको, यहाँ पे फॉर्मल तरीके से चीज़ों को नहीं बताया, बल्कि किस तरीके से बताया, जिस तरीके से बच्चे चीज़ों को देखते हैं उसी तरीके से बात की गई है आपकी EVs की बुक में। Pages have been developed keeping this in mind that the text book is not only the source of knowledge. Pages को इस तरीके से बनाया गया है कि टेक्स्ट बुक जो है सिर्फ सोर्स नहीं है, नॉलेज का सोर्स नहीं है, but should support children to construct knowledge through all sources around them such as people, their environment और न्यूज़पेपर। टेक्स्ट बुक को इस तरीके से बनाया गया है कि बच्चों के लिए वो सिर्फ एक सोर्स ना हो, सिर्फ ज्ञान प्राप्त करने की चीज़ नहीं है, बल्कि उसके अंदर सब कुछ दिया गया है कि बच्चे नॉलेज को कंस्ट्रक्ट कर सके उनके आसपास की सराउंडिंग में, लोगों के बारे में, एनवायरनमेंट के बारे में, न्यूज़पेपर कटिंग है, कोई कोई रियल स्टोरी है, ठीक है, बच्चे उससे कनेक्ट कर पाते हैं। The content in an EVS text book should, बोला गया है कि किस तरीके का कंटेंट होना चाहिए EVs की बुक में। तो अभी भी हमने देखा कैसा है, तो आपको पता ही है। अवॉइड डिस्क्रिप्शंस एंड डेफिनेशंस, बिल्कुल ठीक बात है, डेफिनेशंस को और डिस्क्रिप्शंस को हम बिल्कुल अवॉइड करेंगे। डिस, डिस्करेज रोट लर्निंग, बिल्कुल ठीक बात है, रोट लर्निंग को हम डिस्करेज करेंगे। EVs की बुक में कहीं भी रट्टाफिकेशन वाली बात नहीं है। Provide opportunities to to the child to question and explore, बिल्कुल ठीक बात है, अभी अभी मैंने आपको बताया बच्चे को अपॉर्चुनिटीज देनी है क्वेश्चनिंग करने का, एक्सप्लोर करने का। Give only written information to the child, ये आपकी बात जो है वो गलत है कि सिर्फ और सिर्फ रिटन इन्फॉर्मेशन दिया जाए। अभी अभी हमने पढ़ा कि टेक्स्ट बुक सिर्फ और सिर्फ सोर्स नहीं है कि आप उससे नॉलेज प्राप्त कर लो बस, उसके अलावा भी आपने क्या है उसको बहुत अच्छे से रियल लाइफ से जोड़ना है आपको। तो क्या होगा, ए बी और सी आपका आंसर रहेगा, यानी कि डी वाला आपका आंसर रहेगा। तीन स्टेटमेंट सही है इसके अंदर में, एक गलत है। The language used in an EVS text book Should be terse and difficult for children to comprehend. भैया डिफिकल्ट बना करके क्या कर लोगे आप, एक बात बताओ, बच्चों को समझ में नहीं आएगी, क्या करोगे डिफिकल्ट बना करके EVs की टेक्स्ट बुक को। Should be formalised with emphasise on definition, बिल्कुल नहीं, डेफिनेशन को हम प्रमोट ही नहीं करते। Should be technical and formal, ना जी, थर्ड से फिफ्थ क्लास के बच्चों को क्या करोगे आप टेक्निकल और फॉर्मल दे करके। Should be related to everyday language of the child, बिल्कुल ठीक बात है, कैसी होनी चाहिए, बच्चे के डेली जो रोज की भाषा वो बोलता है वैसी टेक्स्ट बुक की भाषा होनी चाहिए, उसे लगे कि बुक्स उसके साथ में बातें कर रही है, ठीक है। अब देखो इसको थोड़ा सा समअप करते हैं फटाफट से। ENVIRONMENTAL STUDIES as a curricular area. अब आपको क्या करना है, सब्जेक्ट है से थर्ड से लेकर फिफ्थ तक का, इंटीग्रेटेड पर्सपेक्टिव रखता है, ठीक है, इंटीग्रेटेड पर्सपेक्टिव रखता है, bring together insight from science, social study and environmental education for inter related understanding to develop, ठीक है। तीन सब्जेक्ट्स आ जाते हैं इसके अंदर में, साइंस, सोशल साइंस और ENVIRONMENTAL STUDY। फिर क्या होता है आपका अप्रोच कैसी है इसकी, थीमेटिक अप्रोच। अभी आपने देखा क्वेश्चंस में भर भर के ये वर्ड आपको मिलेंगे। सिक्स थीम्स होती है, हम अपनी फैमिली के साथ में रहते हैं, उन्हीं के साथ में खाना खाते हैं, उन्हीं के साथ में घर में रहते हैं, उन्हीं के साथ पानी पीते हैं, उन्हीं के साथ में ट्रैवल करते हैं, और जितनी भी चीज़ें things we make and do उन्हीं के साथ में हम करते हैं, ठीक है। चलिए, सिलेबस वेब मूव्स आउटवर्ड, ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, इसको आपको ध्यान रखना है। आपका जो सिलेबस है वो किस तरीके से जाता है EVs में, फ्रॉम चाइल्ड्स इमीडिएट सराउंडिंग, बच्चे का जो नेचुरल सराउंडिंग है, उसका नेचुरल सोशल कल्चरल सराउंडिंग है, जो उसका जो एनवायरनमेंट है उससे वाइडर एनवायरनमेंट की तरफ जाता है, नेबरहुड और कम्युनिटी और कंट्री, ठीक है। बच्चे के पहले घर के बारे में बात की जा रही है, आपकी मम्मी खाना कैसे बनाती है, खाने को प्रिजर्व कैसे करती है, ठीक है। फिर उसके बारे में बात की जा रही है, आगे आगे जो फोर्थ क्लास है उसमें बात की जा रही है ऑनियन की फसल कैसे उगाते हैं, जूम फार्मिंग कैसे होती है, खेती कैसे होती है, ठीक है। फिर नेक्स्ट उसमें किया जा रहा है कि आपकी जो डाइजेशन सिस्टम है वो कैसे काम करता है, फूड को कैसे पचाया जाता है। तो क्या है, आपके इमीडिएट एनवायरनमेंट से आपको साइंस की तरफ या वाइडर या कंट्री की तरफ आपको, कंट्री की बाकी चीज़ों की तरफ आपको लेके जाया जाता है। मतलब कि आपकी जो कॉन्क्रीट चीज़ें हैं उससे एब्स्ट्रैक्ट की तरफ, जो नोन है उससे अननोन की तरफ आपको लेकर जाया जाता है। ये थीम है EVs की, ठीक है। All of the following are indicated of the general approach to be followed for EVs in primary class except from, ठीक है। अब आपको बताना है इनमें से कौन सी ऐसी चीज़ है, जनरल अप्रोच है जो कि EVs के लिए अपनाई जाती है, इनमें से एक जो है वो गलत है। कॉन्क्रीट टू एब्स्ट्रैक्ट जाता है, बिल्कुल ठीक बात है। मैं कब से आपको समझा रही हूँ पूरे लेक्चर में कि EVs की जो थीम है वो कॉन्क्रीट से एब्स्ट्रैक्ट की तरफ बच्चे को लेके जाती है, उसकी रियल सराउंडिंग से फिर हम उसको कहानियों पे लेके जाते हैं। सिंपल से कॉम्प्लेक्स की तरफ लेके जाते हैं, बिल्कुल ठीक बात है। लोकल से ग्लोबल की तरफ, लोकल क्या है, उसके घर का एनवायरनमेंट, उसकी गली का एनवायरनमेंट, उसके लेबरहुड, जो उसका जो नेबरहुड है उसका एनवायरनमेंट, उसके बाद हम उसको ग्लोबल लेवल पर लेकर के जाते हैं बच्चे को। फिर आता है एब्स्ट्रैक्ट टू कॉन्ट्रैक्ट, ये गलत हो गया, यहाँ पे एब्स्ट्रैक्ट पहले सिखाएंगे बच्चे को और कॉन्क्रीट बाद में सिखाएंगे, ऐसा हम EVs में नहीं करते हैं, ठीक है। तो डी आपका क्या हो गया, गलत हो गया। यहाँ पे क्या बोला है, एक्सेप्ट फ्रॉम, तो डी नहीं होगा, ए बी और सी आपका आंसर रहेगा, तो ये हट गया आपका, ओनली डी, ठीक है। एक्सेप्ट बोला है ना, तो ओनली डी, यानी कि ये वाला आंसर आपका नहीं रहेगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं फटाफट से।
अब आता है आपका curricular expectations in EVS। Curricular क्या है, एक्सपेक्टेशंस क्या है EVS की। Acquire awareness about immediate wider surrounding environmental through live experiences on various theme related to daily life, ठीक है। Nurture natural curiosity and creativity for the immediate surrounding, develop various processes skill through interaction with immediate surrounding. ये सारा कुछ मैं आपको समझा चुकी हूँ, ये सिर्फ मैं इसको समअप कर रही हूँ। Develop sensitivity for the natural, physical and human resources in the immediate environment. बच्चे को आपको क्या करना है, सेंसिटिव करना है, उसके आसपास का जो नेचुरल है, फिजिकल है, ह्यूमन रिसोर्सेज है उसके आसपास में, उसके लिए सेंसिटिव करना है कि उनको हमें कैसे बचा के चलना है, ठीक है, ठीक है। जब आप छोटे से बच्चे को सिखाने लगोगे ना, तब वो आगे चल करके एक जिम्मेदार नागरिक बनेगा। Point out, raise issues related to equity, justice and respect for human dignity and rights, ठीक है, सेम चीज़ है आपकी। अब देख लीजिए resources and strategy for teaching learning of EVS। कौन कौन से रिसोर्सेज का हम सबसे ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, यहाँ से भी क्वेश्चन आता है आपका। EVS में कहीं ना कहीं हम किन किन चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं, टेक्स्ट बुक्स का भी इस्तेमाल करते हैं, सप्लीमेंट्रीज, बुक्स, ई रिसोर्सेज, ठीक है, इंटरैक्टिव मीडिया, फिल्म, एनवायरनमेंट, ये सारी चीज़ें अपनी जगह। इसके अलावा हम जो चीज़ करते हैं प्रोजेक्ट्स के थ्रू EVS बहुत अच्छे सीखा जा सकता है। डिस्कशन हो गया, एक्सपेरिमेंट हो गया, एक्सप्लोरेशन हो गया, सर, सर्वे करना, इंटरेक्शन करना लोगों के साथ में, इंटरव्यूज़ करना, रोल प्ले करना, स्टोरी टेलिंग, फील्ड विजिट हो गया, ड्राइंग एंड क्राफ्ट हो गया, क्विज हो गया, और भी काफ़ी सारी चीज़ें हो सकती है जो आपके सराउंडिंग से, आपके एनवायरनमेंट से आपको जोड़ती है। इसी के थ्रू आप बच्चे को असेस कर सकते हैं, इन्हीं के थ्रू आप बच्चों को सिखा सकते हैं, ठीक है। अब अगर हम बात करें प्रोजेक्ट की बात करें तो जैसे अगर आपको बच्चे को कोई प्रोजेक्ट देना है, अगर आपसे क्वेश्चन किस तरीके से पूछा जाता है कि availability of water at the time of your grandparents and parent, compare it with the present situation. अगर आपको बच्चे को ये वाला एक चीज़ देना है तो आप उसका जो असेसमेंट है या उसका जो लर्निंग है वो किस तरीके से करवाएंगे। आपके पास में चार ऑप्शंस हैं, आप डिस्कशन के थ्रू करवाएंगे, प्रोजेक्ट के थ्रू करवाएंगे, सर्वे के थ्रू करवाएंगे या इंटरव्यू के थ्रू करवाएंगे। तो सबसे बेस्ट ऑप्शन आपका क्या रहेगा, प्रोजेक्ट के थ्रू होगा, ठीक है। ये क्वेश्चन होगा और ये आपका आंसर होगा वहाँ पे, ठीक है। If there is a lake, well और step wells near your house और school, visit it and find out more about it. आपके आसपास में जो भी स्टेप वेल है या कुछ भी है, अगर आपसे ये पूछ लिया जाए पानी के बारे में बच्चों को बताना है, उसकी इंपॉर्टेंस बतानी है, तो सबसे बेस्ट तरीका क्या है, तो आप क्या कहेंगे कि आपके आसपास में कोई लेक है, वेल है, स्टेप वेल्स है, वहाँ आप बच्चे को लेके जाइए, बताइए कि देखो किसी ज़माने में ये लोगों का सोर्स हुआ करता था वाटर का, आज की डेट में ये ऐसे खाली पड़ी हुई हैं, इन पे हम ध्यान नहीं देते हैं, ठीक है। तो हम इनमें भी पानी को सेव करके पानी को कहीं ना कहीं बचा सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। ओ, इतना किस लिए? फिर क्या है डिस्कशन। डिस्कशन किन टॉपिक्स पे होना चाहिए? Why some people have very less water and other have it it is plenty, इस पर डिस्कशन होना चाहिए। Why would happen if you do not get water for two days, अगर आपको दो दिन के लिए पानी ना मिले तो क्या होगा, इस बात पे बच्चों से डिस्कशन करना चाहिए। कैसा लगेगा तुम्हें अगर दो दिन तक तुम्हें पानी ना मिले, क्योंकि इसको तो रियल लाइफ में नहीं करके दे सकते ना। डिस्कशन करना चाहिए बच्चे को, बोला आप कौन कौन सी डेली एक्टिविटीज है जो आपके रुक जाएंगी अगर आपको दो दिन पानी ना मिले तो, तो वाटर कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखो ऐसा क्यों है कि कुछ लोगों के लिए पानी वो मतलब खुला बहा रहे हैं, मतलब दस दस बाल्टियों से नहा रहे हैं, और कुछ लोगों एक एक बूंद के लिए तरस रहे हैं। तो ये क्या है, डिस्कशन मेथड से होना चाहिए। फिर आपका एक्सपेरिमेंट्स होना चाहिए, what float sink, what dissolve, does not dissolve. ये जो एक टॉपिक है ये एक्सपेरिमेंट पे बेस्ड है, ठीक है। अगर पूछा जाए कि बच्चे को ये वाली एक्टिविटी, ये वाला जो एक कॉन्सेप्ट है वो किस तरीके से सिखाया जाए कि कौन सी चीज़ें पानी में डूब जाती हैं, कौन सी तैरती हैं, तो इसका बेस्ट तरीका क्या होगा, एक्सपेरिमेंट के थ्रू इसको सिखाया जाता है। इसको ना डिस्कशन से सीख सकता है बच्चा, ना प्रोजेक्ट से सीख सकता है, ना सर्वे से सीख सकता है, इसको सिर्फ एक्सपेरिमेंट से सीख सकता है। जैसे कि आप लोगों ने अपने घरों में देखा होगा, जब हम लोग पूरियाँ बनाते हैं, आपकी मम्मियाँ पूरियाँ बनाती हैं, तो इस बार देखना कभी जा करके, जब पूरी को गर्म तेल में डाला जाता है तो एक एक बार के लिए वो क्या जाती है, कढ़ाई की तह में जाती है बिल्कुल, और जैसे ही वो फूल जाती है, हल्की हो जाती है, तो वो क्या हो जाती है, बिल्कुल ऊपर फ्लोट करने लग जाती है। तो ये क्या एक तरीके का एक्सपेरिमेंट है, बच्चा देखता है और सीखता है, अच्छा वो पहले मतलब भारी थी तो नीचे थी, हल्की होने के बाद वो ऊपर आ गई, है ना। सर्वे एंड इंटरव्यूज किस किस टॉपिक के लिए हो सकते हैं? A survey of school neighbourhood for wastage of water, यहाँ पे एक सर्वे होना चाहिए जिसमें वेस्टेज ऑफ वाटर आपके स्कूल में एंड आपके नेबरहुड में ऐसा सर्वे हो। Interview of any one farmer, ठीक है, गार्डनर, ड्राइवर, इन सब का इंटरव्यू आप ले सकते हैं इस चीज़ को लेकर के। Role play, a family where father mother doing the household chores, a girl child who stay home, इनमें आप रोल प्ले का सहारा ले सकते हैं बच्चे को सिखाने के लिए, ठीक है। तो ये मेरी तरफ से एक कोशिश थी कि EVS की पेडागॉजी आपको एक वीडियो में जो है वो कंप्लीट दे दी जाए, और मैंने अपनी पूरी कोशिश की है सारे ही जो टॉपिक्स हैं उसको कवर करने की। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो आप ज़रूर इसे लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ में ज़रूर शेयर करें, कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं। आप लोग कमेंट भी मतलब बड़ा मतलब ढीले हो आप लोग कमेंट करने में भी, ठीक है। और अगर नए हो चैनल पे तो सब्सक्राइब आप ज़रूर कर लेना और बेल आइकन को हिट कर देना ताकि आने वाले वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिल सके। Telegram Channel का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा, वहाँ से उसको ज्वाइन ज़रूर कर लेना आप लोग। Thank you, keep learning, keep supporting and keep sharing.